Hello everyone, welcome back to Larisa Realtech. This side Nirdesh Maan और आज मैं आपके लिए एक लग्जरी प्रोजेक्ट की डिटेल्स लेके आया हूँ। प्रोजेक्ट का नाम है conscient parq, sector 80 के अंदर लोकेटेड है। आज हम इस वीडियो के अंदर इसकी एक्चुअल साइट विजिट करेंगे, गूगल मैप पे करेंगे एक्चुअल, इसी के साथ में इसकी प्राइसिंग डिटेल्स वगैरह सारी इस वीडियो में कवर करने वाला हूं। तो अगर आप गुड़गांव के लोकेशन में 3 BHK और 4 BHK luxury के अंदर सर्च आउट कर रहे थे तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। इस प्रोजेक्ट की सारी डिटेल्स हम इसमें कवर करने वाले हैं। बाकी आपका कोई डाउट रहता है तो कमेंट करना, और अगर आपने अभी तक WhatsApp community ज्वाइन नहीं की है तो आप सबसे रिक्वेस्ट रहेगी वो ज्वाइन कर लेना, और चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब कर लो। सो गाइस, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये जो प्रोजेक्ट है ये एक लग्जरी प्रोजेक्ट है, conscient parq इस प्रोजेक्ट का नाम है। Conscient Group ने इसको लॉन्च किया है सेक्टर 80 के अंदर। अब ये जो प्रोजेक्ट है ये Conscient Group की तरफ से है, तो सबसे बड़ा सवाल, सबसे पहला और सबसे बड़ा सवाल आता है कि बिल्डर की क्रेडिबिलिटी कैसी है, मतलब Conscient Group कैसा है, क्या वो बनाकर डिलीवर कर पाएगा। तो उसके लिए हमें जानना पड़ेगा इसका पास्ट रिकॉर्ड। तो इन्होंने जो है गुड़गांव के अंदर अपने 3 लग्जरी प्रोजेक्ट ऑलरेडी, जिसमें एक डिलीवर्ड है और 2 जो प्रोजेक्ट है वो ऑलरेडी अंडर कंस्ट्रक्शन है और फास्ट स्पीड पे चल रहे हैं, बढ़िया कंस्ट्रक्शन हो रही है। फिर उसके बाद इन्होंने अफोर्डेबल सेगमेंट में भी काफी काम किया है, जैसे कि कॉन्शियंट हैबिटेट है 102 के अंदर, ऐसे ही कॉन्शियंट का ही हैबिटेट प्राइम है 99A के अंदर, और फिर एक है कॉन्शियंट हैबिटेट 99A के अंदर ही उनका फेज 1 आप बोल सकते हो। इसके अलावा इनका एक मॉल भी है कॉन्शियंट 1, जो बिल्कुल Bang on Dwarka expressway पे है। अगर हम लग्जरी प्रोजेक्ट की बात करें तो इनका luxury project Conscient heritage sector 102 Dwarka expressway पे जो है ऑलरेडी रेडी टू मूव है, लोग वहां पे रह रहे हैं। फिर उसके बाद इनका जो दूसरा प्रोजेक्ट है वो कॉन्शियंट हाइंस है। फिर इसके अलावा इनका जो तीसरा प्रोजेक्ट है वो कॉन्शियंट एलिवेट है। तो ये प्रोजेक्ट जो है ये इन्होंने अभी गुड़गांव के अंदर वर्किंग कर चुके हैं। तो कह सकते हो कि बहुत सारा जो काम है इन्होंने किया हुआ है डिफरेंट डिफरेंट सेगमेंट के अंदर, चाहे वो लग्जरी है, चाहे वो अफोर्डेबल है, चाहे वो मॉल कमर्शियल भी आप बोल सकते हो, सभी सेगमेंट के अंदर इन्होंने काम किया है और बढ़िया कंस्ट्रक्शन क्वालिटी डिलीवर की है और ऑन टाइम डिलीवरी इन्होंने की है। तो पास्ट रिकॉर्ड काफी अच्छा है। अगर हम अब इस प्रोजेक्ट की डिस्कशन कर लेते हैं तो ये जो प्रोजेक्ट है ये सेक्टर 80 के अंदर लोकेटेड है। तो आप ये जो प्रोजेक्ट एग्जैक्ट जो लोकेटेड है वो है नौरंगपुर रोड के ऊपर, जो अभी फिलहाल 24 मीटर रोड है, लेकिन ये जो रोड है फ्यूचर के अंदर 60 मीटर वाइड रोड हो जाएगी। तो 60 मीटर वाइड रोड के ऊपर आपकी एंट्री एग्जिट रहेगी। एंड जो NH8 है वो आपके प्रोजेक्ट से सिर्फ 300 मीटर की डिस्टेंस पे लोकेटेड है। अब हम बात करें इधर की कनेक्टिविटीज की, यानी कि SPR वगैरह की, तो जो SPR extension जिसको हम कहते हैं अभी फिलहाल, उससे जो है बिल्कुल आप 200 मीटर आप उससे बोल सकते हो जो ऑलरेडी बन चुका है और वहां से आपको कनेक्टिविटी मिल जाती है। तो NH8 से भी और SPR से भी आप डायरेक्टली कनेक्टेड हैं। जो सामने की रोड है, नौरंगपुर वाली जो रोड है, वो जैसे 60 मीटर हो जाएगी तो 60 मीटर वाइड रोड होने के बाद काफी अच्छी कनेक्टिविटी और अप्रोच हो जाती है प्रोडक्ट की।
क्योंकि कोई भी प्रोडक्ट जो है फ्यूचर के अंदर अप्रिशिएट तभी करेगा जब उसकी अप्रोच अच्छी होगी, जब उसकी मेजर रोड से कनेक्टिविटी अच्छी होगी और प्रोडक्ट तो अच्छा होना ही चाहिए। तो उसके लिए बिल्डर क्रेडिबिलिटी भी अच्छी है और आपका जो रोड की अप्रोच है या प्रोडक्ट के अंदर चीजें हैं वो सारी आपको the best मिल जाती हैं। अब हम जान लेते हैं कि प्रोजेक्ट के अंदर हमें क्या ऑफर हो रहा है। तो प्रोजेक्ट के अंदर Conscient Group आपको 3 BHK, 3 BHK plus utility and 4 BHK plus utility, ये तीन सेगमेंट के जो अपार्टमेंट है वो ऑफर कर रहा है। तो इसके अंदर अगर हम देखें, अगर आप नॉर्मली आप देखोगे 3 BHK के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस किया गया है, क्योंकि 3 BHK के मल्टीपल लेआउट्स हैं इसके अंदर। एक तो रोज जो 3 BHK होता है वो, और उसके बाद जो 3 BHK plus utility है उसके अंदर आपको मल्टीपल साइजेस मिल जाते हैं और मल्टीपल लेआउट्स मिल जाते हैं, और 4 BHK plus utility का आपको एक साइज मिलता है। ये पूरा प्रोजेक्ट जो है वो 5.8 एकड़ के अंदर लॉन्च हुआ है, जिसके अंदर आपको 2 एकड़्स का ओपन ग्रीन एरिया मिल जाता है। इसके अलावा 4 टावर्स रहेंगे और 4 टावर्स की जो हाइट है वो आपको जो है 28 फ्लोर से स्टार्ट होकर और 36 फ्लोर तक मिल जाती है। इसके अलावा जो पार्किंग है वो आपको बेसमेंट के अंदर मिलेगी और मतलब B1 and B2 के अंदर जो है 2 लेवल कार पार्किंग रहने वाली है। अगर हम प्रोजेक्ट के अंदर बात करें तो प्रोजेक्ट के अंदर सारी लग्जरी अम्यूनिटीज मिलेंगी। 50,000 प्लस स्क्वायर फीट का आपको स्टेट ऑफ the art जो है क्लब हाउस देखने को मिलेगा और पूरे प्रोजेक्ट के अंदर जो है कोई भी जो है अंदर व्हीकलर मूवमेंट नहीं होगी, क्योंकि जैसे आप एंट्री करोगे तो डायरेक्टली आप बेसमेंट के अंदर एंटर होने वाले हो। प्रोजेक्ट जो है वो रेरा अप्रूव्ड है। प्रोजेक्ट का रेरा नंबर है 45 ऑफ 2024। टोटल यूनिट्स जैसे कि मैंने आपको बताया 450 यूनिट्स रहेंगी। 3 BHK, 3 BHK plus utility and 4 BHK plus utility की आप जो यूनिट्स हैं वो रहने वाली है। इसमें लग्जरी एमिनिटीज मिलेंगी, बैडमिंटन कोर्ट है या फिर आपका क्रिकेट नेट है या फिर आपका स्विमिंग पूल है, सारी चीज़ें आपको ऑफर होने वाली हैं इसके अंदर। तो इसके अलावा इसके अंदर अगर हम अपार्टमेंट्स की बात करें तो अपार्टमेंट जो है वो 4 to 1 और अपार्टमेंट रहने वाले हैं। हाइट जो है वो आपको 10 फीट की हाइट मिल जाएगी, मतलब सीलिंग टू सीलिंग की बात कर रहा हूँ। इसके अलावा अगर हम अपार्टमेंट साइजेस की बात करें तो यहाँ पे 1063 स्क्वायर फीट का आपको 3 BHK, जिसको इन्होंने 3 BHK compact नाम दिया है। अगर हम 3 BHK plus utility की बात करें तो 3 BHK plus utility यहाँ स्टार्ट होता है 1253 स्क्वायर फीट से एंड आपको मिल जाता है 1288 स्क्वायर फीट का। अब हम बात करते हैं 4 BHK plus utility का, और इसके अंदर मल्टीपल साइजेस हैं, मतलब type A, B, C, D, E तक जो है आपको लेआउट्स इसमें ऑफर हो जाते हैं। 3 BHK के अंदर बहुत फोकसली जो है इसके अंदर 3 BHK को जोर दिया गया है। तो अगर हम 4 BHK की बात करें तो 4 BHK का आपको सिर्फ एक ही लेआउट मिलता है। और जो ये मैं आपको साइज बता रहा हूँ ये कारपेट एरिया बता रहा हूँ, मैंने इसमें बालकनी एरिया इंक्लूड नहीं किया है। कम से कम आपको 300 स्क्वायर फीट की बालकनी इसमें ऑफर हो जाएगी। अगर हम 4 BHK की बात करें तो 4 BHK plus utility आपको यहाँ पे 1537 स्क्वायर फीट का मिल जाता है। अब बात आती है कंस्ट्रक्शन की, तो कंस्ट्रक्शन आपको माईवन मिलने वाली है। हमेशा से वही बात है, आपको सबको पता होगा Conscient Group उसकी कंस्ट्रक्शन स्पीड और उसकी क्वालिटी ऑफ कंस्ट्रक्शन के लिए जाना जाता है, तो आपको टॉप नॉच कंस्ट्रक्शन मिलने वाली है। अब बात करते हैं प्राइसिंग की, तो अगर आपका स्टार्टिंग बजट जो है वो आपका 2 से 3 CR के बीच में है तो आप इस प्रोजेक्ट को कंसीडर कर सकते हो, क्योंकि प्रोडक्ट की लोकेशन, आपको प्रोडक्ट की चीज़ें जो है वो काफ़ी अट्रैक्ट करने वाली हैं। क्योंकि लोकेशन मुझे काफ़ी वही बात है समझ आई, क्योंकि सराउंडिंग में आपको स्कूल्स मिल जाती हैं, गोल्फ मिल जाता है, इसके अलावा आपकी जो कर्मा लेकलैंड है वो भी आपको सराउंडिंग में मिल जाता है। इसके अलावा जो है आप हॉस्पिटलिटी देखो या फिर आप स्कूल्स देखो, सारी ईजी टू कनेक्टेड हैं। तो आपको मैं यही कहूँगा, अगर आप ऐसा कुछ प्रोडक्ट देख रहे हो तो इसके ऊपर वर्किंग कर सकते हो अगर आपका ये बजट सेगमेंट है। अब बात करते हैं इन्वेस्टर्स की, तो इन्वेस्टर्स के लिए जो है यहाँ पे फर्स्ट ट्रांसफर फ्री रखा गया है। 30% पे करने के बाद आप जो है इसको सेल के लिए ओपन कर सकते हैं। पेमेंट प्लान की बात करें तो फ्लेक्सिबल पेमेंट प्लान रहेगा। तो काफ़ी सारी चीज़ें जो है यहाँ पे ऑफर हो रही हैं। तो मैं आपको यही कहूँगा इस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग अगर कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, कुछ भी XYZ, तो उसके लिए आप जो है कॉल कर लीजिए, नंबर आपकी स्क्रीन पे आ रहे हैं। साइट विजिट करके जो है आप अपनी आंखों से देखिए प्रोजेक्ट कहाँ लोकेटेड है, क्या चीज़ें हैं और सारी चीज़ें समझिए अगर आपको ये चीज़ समझ आ रही है तो। और बाकी मेरी रिकमेंडेशन यही रहेगी, आप अपने बजट, अपनी रिक्वायरमेंट्स को हमारे साथ शेयर कीजिए, जिससे आपको उसके अकॉर्डिंग आपके लिए बेस्ट से बेस्ट प्रॉपर्टी सजेस्ट कर पाएँ। इस प्रोडक्ट पे हमारा क्या रिकमेंडेशन रहेगा उसके लिए भी आपको जो है कॉल करके या व्हाट्सएप करके पता करना पड़ेगा। तो गाइज अब हम गूगल मैप पे चलते हैं और समझते हैं कि गूगल मैप पे कि कहाँ पर क्या लोकेटेड है, रोड सारी समझेंगे, सराउंडिंग की आपको डेवलपमेंट दिखाऊंगा और उसके बाद आपको ड्रोन व्यू के अंदर जो है सारी चीजें दिखाने वाला हूं, जिससे आपको क्लियर हो जाए कि एक्चुअल में साइट कहाँ पर है और अप्रोच कैसी है, रोड की कनेक्टिविटीज कैसी है और सराउंडिंग कैसी है। और गाइज कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो कमेंट करके बताना। और अभी तक भी व्हाट्सएप कम्युनिटी ज्वाइन नहीं की है तो कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसमें आप ही का बेनिफिट है। आप फ्यूचर में जितने भी अपडेट्स आते रहेंगे वो आपकी मोबाइल पे, आपके व्हाट्सएप पे मिलते रहेंगे। तो गाइज अब चलते हैं साइट पे और देख लेते हैं।
तो गाइज अब हम गूगल के सैटेलाइट व्यू के ऊपर आ चुके हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम रोड्स को समझ लेते हैं। तो गाइज ये जो आपको मेरा कर्सर दिख रहा होगा ये रोड है NH 48। इसके जस्ट सामने जो आप ये देख रहे हैं ये न्यू सेक्टर रोड है, या फिर आप बोल सकते हैं न्यू गुड़गांव की तरफ जाने के लिए रोड है, ठीक है। इसके अलावा ये सर जो आप आते हैं तो ये नौरंगपुर रोड है और ये जो चौक बनता है इसको रामपुरा फ्लाईओवर कहते हैं। अगर आप NH 8 पे चलते हैं तो अगर आप राइट साइड चलते हैं यानी this way, तो आप जो है गुड़गांव को कनेक्ट कर जाएंगे, जो कि आपका ये खेड़की दौरा वाला जो टोल प्लाजा है इधर आएंगे आप, तो ये भी हट रहा है अब और ये जो है पचगांव शिफ्ट हो रहा है, बहुत जल्दी ये शिफ्ट हो जाएगा और फिर आप जो है क्लोवर लीफ पे टच कर जाएंगे this way. और जैसे आप इस पे टच करते हैं तो आप SPR या फिर द्वारका एक्सप्रेसवे को डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं, ईजी टू अप्रोच हो जाएगा आपका।
तो फिलहाल जो हमारा प्रोजेक्ट है यानी कि conscient parq वो सेक्टर 80 के अंदर जो है ये यहाँ पर लोकेटेड है। ये आप जो लोकेशन देख पा रहे होंगे। अब मैं जब आपको ड्रोन व्यू दिखाऊंगा तो उसमें आपको और बेटर समझ में आ जाएगा। ये इसकी एग्जैक्ट लोकेशन, ये मैं बीच में कि this is the exact location of this project, जहाँ पर जो है आपका प्रोजेक्ट लॉन्च होने वाला है। इसके अंदर जो है ये अल्ट्रा लग्जरी प्रोजेक्ट लॉन्च होगा। तो ये रोड्स थी। अब हम अगर सराउंडिंग की कनेक्टिविटी की या फिर चीज़ों की बात करें यानी अप्रोच की, तो सराउंडिंग में आपको एक लग्जरी प्रोजेक्ट देखने को मिलेगा, गोदरेज फ्रंटियर। इसके अलावा यहाँ पे शोभा का अरण्या जो है वो अल्ट्रा लग्जरी प्रोजेक्ट वो आपको यहाँ पे लोकेटेड मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे जो है आपको आगे जाना पड़ेगा, वहाँ पे जो है आपका सेक्टर 79 78 जो है वो मिल जाता है प्रॉपर वे के अंदर। तो यहाँ पे जो है अगर हम मतलब कि एग्जैक्ट देखें तो this is maps को माउंट विले, आपका गोदरेज 101, गोदरेज आर्या, यहाँ पे M3M golf हिल हो गया, यहाँ पे जो है बेस्ट है कल्टूरा जो रेडी टू मूव है। इसके अलावा यहाँ पे राजवी ग्रीन का एक अफोर्डेबल है this one. और ये जो पूरी है ये M3M Antalya hills की जो सोसाइटी थी, मतलब सॉरी जो टाउनशिप है वो है पूरी M3M group की। इसके अलावा यहाँ पे जो है आपके जो सिग्नेचर है, सिग्नेचर के आपके लो राइज फ्लोर भी हैं, यहाँ से है वो, ठीक है। तो ये है, ये आपके सिग्नेचर का अफोर्डेबल है यहाँ पे जो रेडी मतलब रेडी होने वाला है ऑलमोस्ट। ये आपके सुपर टेक अराविले वगैरह जो भी है ये वाली चीज़ है। अब बात करते हैं जो आपका ये जो प्रोजेक्ट है, ये इसकी जो अप्रोच रोड है फिलहाल वो 24 मीटर है, लेकिन फ्यूचर के अंदर ये जो रोड है ये आपकी 75 मीटर रोड हो जाएगी, मतलब 60 मीटर रोड हो जाएगी, 3 लाइन रोड होने वाली है दोनों साइड। तो रोड जो है वो अच्छी हो जाएगी, अप्रोच अच्छी हो जाएगी। तो उसके बाद आप NH8 and SPR की जो SPR extension हम कह रहे हैं उससे आपकी अप्रोच हो जाएगी। तो आप SPR पे इसके थ्रू भी डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं। This road ये जो है ये प्रॉपरली आप डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा ये जो आप देख रहे हैं, मतलब ये जैसे आप SPR पे टच कर जाएंगे, ये आपका SPR है, इस रोड के थ्रू भी जा सकते हैं और आप NH8 के थ्रू भी जा सकते हैं जैसे ये टोल हट जाएगा तो। बाकी यहाँ पे जो है आपका DLF वगैरह का जो है वो प्रोजेक्ट है, यहाँ पे एडोर का है, ये रेडी टू मूव है, MR palm hills वगैरह। तो ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पे मतलब सराउंडिंग में आपको मिल जाती हैं। तो यहाँ पे आपका जो है पूरा कर्मा लेकलैंड है और जो प्रोजेक्ट आया था शोभा का वो भी यहीं पे आया था। तो कुल मिला के बात यह है कि गुड़गांव की जितने भी बड़ी रोड्स हैं, लाइक आपका SPR है या फिर आपका Sohna Road है या आपका NH8 है या फिर द्वारका एक्सप्रेसवे है, सभी से अप्रोच अच्छी है। रोड जो है फ्यूचर के अंदर जैसे ये 60 मीटर हो जाएगी तो उसके बाद आपको और ईजी हो जाएगा सभी जगह जाने के लिए। और बाकी करंट सिचुएशन की बात करें तो जस्ट आप जो है अपने मेन हाईवे से, मतलब NH8 से जस्ट 300 मीटर के डिस्टेंस पे लोकेटेड हैं। तो फ्यूचर के अंदर जो है अभी फ़िलहाल करंट कनेक्टिविटी की भी बात करें तो yes we are on right place. ऐसा कुछ नहीं है कि हम कोई अंदर की साइड या फिर ऐसी जगह दबे हुए हैं कि कल जा ही नहीं सकते कहीं पे। तो ये वाली जो रोड है ये प्रॉपरली वर्किंग है और बनी हुई है, तो फ्यूचर के अंदर जैसे चौड़ी हो जाएगी तो आपकी अप्रोच और बेटर हो जाएगी। तो गाइज ये है आपका conscient parq. अब कोई डाउट है, क्वेश्चन है तो कमेंट कर लेना। बाकी अब मैं आपको ड्रोन व्यू दिखा देता हूँ जिससे आपको और क्लियर हो जाए कि क्या है क्या नहीं है और साइट कहाँ पर कैसी है। ठीक है, तो चलिए चलते हैं।
सो गाइज I hope आपको conscient parq की सारी डिटेल्स जो है वो मिल गई होंगी। अभी भी कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं कमेंट करके। और इसके अलावा मेरे अकॉर्डिंग जो है आपके डाउट नहीं रहने चाहिए, क्योंकि मैंने आपको इसकी डिटेल्स बता दी हैं, साइट विजिट वगैरह करके सारी चीज़ें आपके सामने जो है ओपनली रख दी हैं। अभी भी फिर भी मैं आपको कह रहा हूँ कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। अगर आपको साइट विजिट करनी है तो कॉल करके साइट विजिट शेड्यूल कर लीजिए, सारी चीज़ों को समझो, परखो और उसके बाद आपको प्रॉपर्टी परचेज करनी है। हमेशा से मेरा यही रिकमेंडेशन रहा है और आज भी आपको मैं सेम बात ही बोलूँगा। तो ये वाली चीज़ करनी है। और अभी तक व्हाट्सअप कम्युनिटी ज्वाइन नहीं की है तो ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो, जिससे हमें मोटिवेशन मिलती है। और अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो आप सबसे रिक्वेस्ट है please subscribe this YouTube channel, जिससे हमारे को मोटिवेशन मिलती है और फ्यूचर के अंदर भी आपके लिए अच्छा अच्छा कंटेंट लेकर आते रहेंगे। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई नई इन्फॉर्मेशन के साथ, कोई नई अपडेट के साथ या फिर किसी नए प्रोजेक्ट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।